Proxy और VPN दोनों का यहाँ पर एक काम रहता है जो कि सिमिलर है, वो है आपके आईपी एड्रेस को हाइड करना। बट दोनों के यूज़ केसेस में और दोनों की फंक्शनैलिटी में काफ़ी डिफरेंस होता है। आज हम लोग उसको समझेंगे। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैंने VPN के रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं एंड proxy is something जो काफ़ी रिलेटेड है उससे। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन भी था कि proxy और VPN में क्या डिफरेंस है। आज मैं आपको थियोरेटिकली नहीं, टेक्निकलिटी से नहीं, बल्कि प्रैक्टिकली आसान भाषा में समझाऊंगा कि क्या डिफरेंस है, कब कौन सा आपको यूज़ करना चाहिए, कैसे यूज़ करते हैं, क्या प्राइसिंग रहेगी, सब कुछ आज के इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं मीनिंग से। VPN की बात करूं तो VPN में आपका आईपी एड्रेस चेंज हो जाएगा, साथ में जो आपका डेटा है उसको भी एनक्रिप्ट किया जाएगा। उसको ऐसे समझो कि जैसे बॉटल है, मैं बैठा हूँ यहाँ पर भोपाल में और मैंने लोकेशन सेलेक्ट करी है यूएस की, ठीक है, भोपाल से यूएस की लोकेशन, एंड जो भी मेरा डेटा है बीच का वो पूरा एनक्रिप्ट होकर जाएगा इस बॉटल के अंदर, उसको कोई नहीं देख सकता, मेरा आईएसपी प्रोवाइडर नहीं देख सकता है, अगर मैं पब्लिक वाईफाई यूज़ कर रहा हूँ तब भी कोई नहीं देख सकता है। इनफैक्ट अगर कोई man in the middle attack भी करता है मेरे ऊपर या ईव्स ड्रॉपिंग करने की कोशिश करता है तो भी वो यहाँ पर मेरे डेटा को नहीं देख पाएगा क्योंकि वो एनक्रिप्टेड रहेगा इस टनल के अंदर। एंड VPN में मैं लोकेशन चेंज कर सकता हूँ बार बार ईजिली, पहले यूएस की ले ली, फिर इंडिया की, फिर कभी यूके की, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, श्रीलंका, तो I can select my locations और सेम प्रोसेस ही रहेगा। लोकेशन यहाँ पर मैं एंड पॉइंट उसका चेंज इजीली कर सकता हूँ। Now proxy में क्या रहेगा, proxy में जो आपका कनेक्शन रहेगा वो ऊपर से जाएगा, सिर्फ आपके आईपी एड्रेस को चेंज किया जाएगा, बीच में कोई एनक्रिप्शन नहीं रहेगा, कोई प्रोटेक्शन नहीं रहेगा। अब बात करता हूँ मैं सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ की, वो है सिक्योरिटी। VPN में जैसे कि मैंने बताया काफ़ी सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोटोकॉल्स होते हैं जिसकी वजह से आपका डेटा एनक्रिप्ट होता है और उसको डिकोड नहीं किया जा सकता ईजिली, तो प्रोटेक्शन लेवल काफ़ी हाई रहता है VPN में। सेकेंड, VPNs में नो लॉग पॉलिसी होती है कि अच्छे VPNs में कि they will not record any website that you visit. आप कौन सी वेबसाइट विजिट कर रहे हो, आप क्या काम कर रहे हो, वो VPNs नहीं रिकॉर्ड करते हैं और वो ऑडिटेड भी रहते हैं जो अच्छे VPNs हैं। बहुत सारे VPN आपका डेटा चोरी भी करते हैं, कुछ अच्छे VPNs हैं जैसे कि Surfshark, Nord VPN और Express VPN, इन तीनों के ऑडिट्स हुए हैं, रैम सर्वर्स है। सो इन जनरल जो अच्छे VPNs हैं वहाँ पर आपको सिक्योरिटी और प्राइवेसी दोनों मिल जाएगी। proxy में ऐसा कुछ नहीं होता है, वहाँ पर कोई प्रोटोकॉल नहीं होता है, कोई सिक्योरिटी एनक्रिप्शन नहीं होता है, ना ही कोई नो लॉग पॉलिसी होती है। So VPN is always better when it comes to privacy and security. अब बात करते हैं स्पीड की। नाउ क्योंकि VPN के ऊपर एक एनक्रिप्शन लगता है जिसके अंदर से डेटा जाता है आपका, सो उसकी वजह से यहाँ पर इसकी स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है। अब ये भी डिपेंड करता है कि आप कौन सा VPN प्रोवाइडर यूज़ कर रहे हो एंड उसके बाद कौन सा डेटा सेंटर यूज़ कर रहे हो, कौन सा सर्वर यूज़ कर रहे हो, इंडिया का यूज़ कर रहे हो, यूएस का यूज़ कर रहे हो, आपकी क्या लोकेशन है, किस पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हो, स्ट्रीमिंग के लिए कर रहे हो, डाउनलोडिंग के डाउनलोडिंग के कर रहे हो, तो उस पर भी कुछ डिपेंड करता है। बट अगर आपको और जानना है कि बेस्ट कौन से VPN है जिसमें सबसे अच्छी आपको स्पीड मिल रही है, तो उसका मैं वीडियो आपको आई बटन पे दे दूंगा। बेस्ट VPN का वीडियो है, उस पर प्राइवेसी किस पे अच्छी है, स्पीड किस पे अच्छी है, वो सब मैंने बताया हुआ है। proxy के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर भी डिपेंड करता है कि proxy प्रोवाइडर कौन है, उन्होंने कहाँ से आपके आईपी एड्रेस को सोर्स किया है और आपने किस टाइप की proxy खरीदी है। जैसे कि जो सबसे ज़्यादा कॉमन और यूज़फुल proxy रहेगी आपके लिए for the use cases that I am going to tell अभी इस वीडियो में आगे, वो रहेगी residential proxy. And residential proxy is usually slower than data center proxy या फिर in fact even VPNs. Data center proxy की स्पीड फास्ट होती है कंपेयर टू VPN, क्योंकि वहाँ पर एनक्रिप्शन नहीं होता है, बट रेसिडेंशियल proxy की स्पीड स्लो होती है फ्रॉम अ गुड VPN. बात करते हैं प्राइसिंग के बारे में। देखो VPN में ना फ्री ऑप्शंस आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, गूगल पे जाके सर्च करो, प्ले स्टोर पे सर्च करो, फ्री VPN डालो, लिस्ट बहुत लंबी आ जाएगी। लेकिन उसके अपने यहाँ पे ड्रॉबैक्स होते हैं, प्राइवेसी, स्पीड, सिक्योरिटी, वो सब यूजुअली फ्री VPNs में आपको नहीं मिलते हैं, because if a service is free then you are the product. बहुत ही कम ऐसे फ्री VPN हैं जो एक्चुअल में अच्छे हैं, उसके लिए भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, वो आपको आई बटन में मिल जाएगा, चाहो तो जाके देख सकते हो। I recommend to go with a paid VPN अगर रेगुलरली यूज़ करने की कोशिश कर रहे हो तो। उसकी प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो पेड VPN की प्राइसिंग जो अच्छा VPN है जैसे कि Surfshark है, अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाओगे तो I have a discounted link जिसमें आपको यहाँ पे इसकी प्राइसिंग पड़ जाएगी approx dollar sixty for first two months approx, दो महीने और plus four months as well. तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी एट मंथ्स के लिए इसकी प्राइसिंग डॉलर सिक्सटी मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छा है कि आपको एक महीने की प्राइसिंग यहाँ पे सिर्फ दो जी बी डॉलर टू रहेगी। वहीं पर अगर मैं proxy के बारे में बात करूँ तो proxy में यहाँ पर मैं स्मार्ट proxy एक काफ़ी वैल्यू फॉर मनी proxy है, यही मैं अभी यूज़ भी कर रहा हूँ। एंड इसमें जो प्राइसिंग है वो रहती है पर जीबी के हिसाब से कि आप कितना डेटा कंज्यूम कर रहे हो। VPN में ऐसा नहीं रहता है, VPN is for unlimited, आप कितना भी कंज्यूम कर सकते हो, कुछ भी देख सकते हो, यूट्यूब भी देख लो, ये भी देख लो, नेटफ्लिक्स भी देख लो, वहाँ पे आपको फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर there is a data limit, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आठ जी बी वाला प्लान लेता हूँ तो मुझे अप्रॉक्स यहाँ पे dollar forty four per month देने पड़ेंगे ये वाला प्लान यूज़ करने के लिए, means dollar five G B use करने के लिए if I buy this residential proxy. And this is the affordable ones जो वैल्यू फॉर मनी है। अगर आप दूसरे पे जाओगे जैसे कि ऑक्सी लैब्स हो गए या ब्राइट डेटा हो गए, वो और एक्सपेंसिव हो जाते हैं। और अगर आपको दो G B data per month चाहिए तो you will be charge dollar twelve. इसी हिसाब से जो डेटा आपको चाहिए आपको यहाँ पे पर मंथ इसके लिए पे करना पड़ेगा। ये रेसिडेंशियल proxy की प्राइसिंग है। डेटा सेंटर, आईएसपी, मोबाइल, ये सारी जो प्रॉक्सीज आती है उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि क्या होती है, कब किसका यूज़ करना रहता है। लेकिन in general majority of the people will like residential proxy only.
नाउ इनका यूज़ केस बताने से पहले इनके एक्सेस लेवल के बारे में एक बात करते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर अपना VPN को इंस्टॉल करूँ तो जो भी मेरे ऐप्स हैं वो सब VPN के थ्रू ही राउट होंगे। चाहे मैं हॉटस्टार लगाऊँ, नेटफ्लिक्स लगाऊँ, गूगल क्रोम खोलूँ, ईमेल खोलूँ, अपना कोई भी ऐप को मैं खोलूँगा वो जाएगा VPN के थ्रू। बट अगर यहाँ पर मैं proxy का यूज़ करूँगा तो proxy एक स्पेसिफिक ऐप इनेबल्ड ही रहता है यूजुअली। मैं एक ब्राउज़र का यूज़ करूँगा, ब्राउज़र को डालूंगा मैं, उस ब्राउज़र के थ्रू जो भी मैं एक्सेस करूँगा वो मैं proxy के थ्रू एक्सेस करूँगा, बट जो भी बाकी के एप्लीकेशंस हैं वहाँ पर वो उस proxy का यूज़ नहीं होगा। अब यहाँ पे फ़ायदे नुकसान का कोई कंपैरिजन नहीं है क्योंकि दोनों के यहाँ पे यूज़ केसेस अलग है। अबाउट यूज़ केसेस, VPN का आपको तब यूज़ करना चाहिए if you want to stream. आप इंडिया में बैठे हो, आपको नेटफ्लिक्स यूएस की लाइब्रेरी देखनी है, या बाहर हो आपको हॉटस्टार देखना है, जियो सिनेमा देखना है, उस केस में VPN is a great option. या आपको इंक्रिप्शन चाहिए, डिवाइस लेवल प्रोटेक्शन चाहिए, मल्टीपल सर्वर लोकेशन चाहिए और एक अफोर्डेबल प्राइस पॉइंट पे ये सब चाहिए, क्योंकि VPN compare to proxy काफ़ी सस्ता होता है, तो VPN is a great option. Coming on to proxy, proxy is mainly use for, पहला यूज केस रहता है इसका वेब स्क्रेप करना। यहाँ पर आप लोगों को अलग-अलग आईपी एड्रेस मिल जाएंगे, क्योंकि रेसिडेंशियल आईपी एड्रेस रहता है तो उसको इतनी जल्दी ब्लॉक भी नहीं किया जाता है। For example if I want to scrape Amazon data, कि अमेजॉन पे मैं, मैंने एक बॉट बनाया, अमेजॉन पे चला जाए, वो स्क्रेप करे इस पर्टिकुलर क्वेरीज के ऊपर और वो मुझे वहाँ से वो डेटा निकाल के दे दे। सेकंड रहता है यहाँ पर मल्टीपल अकाउंट्स को मैनेज करने के लिए। आपको फेसबुक अकाउंट बनाने हैं, मल्टीपल फेसबुक अकाउंट्स बनाने हैं, या फिर, अ, multiple Google developer account, YouTube, या कुछ भी आपको अगर मल्टीपल बनाना है तो क्या होता है यूजुअली इनके साथ कि अगर कोई आपका एक अकाउंट बैन हो जाए, फेसबुक का मान लीजिए आपका एड अकाउंट बैन हो गया, तो अगेन अगर आप लोग एड अकाउंट बनाओगे वो वापस से बैन कर देंगे। इस केस में आपको एक proxy यूज़ करनी पड़ती है। proxy के साथ में एक Anti-Detect Browser का यूज़ करना रहता है, that will give you a new identity, कि एक नया कंप्यूटर आपको वर्चुअल कंप्यूटर टाइप का मिल जाएगा, आपको एक नई आईपी एड्रेस मिल जाएगी, उसके थ्रू आप लोग अपने और अकाउंट्स बनाते हो, ताकि इन केस अगर आपका फ्यूचर में कोई एक एड अकाउंट बैन हो जाए तो you have a separate account जहाँ से आप ये सब मैनेज कर पाओ। बेसिकली सिंगल डिवाइस पे आप लोग मल्टीपल अकाउंट बना सकते हो with the help of proxies. अब अगर आपको VPN खरीदना है, बेस्ट VPN के बारे में बात करूं तो Nord VPN, Surfshark, Express VPN तीनों अच्छे हैं, तीनों के डिस्काउंटेड लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे, जाके ट्राई कर सकते हो। proxy के बारे में बात करूं तो smart proxy is really good, value for money option है। अगेन इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको 100 एम बी का ट्रायल भी मिल जाएगा if you want to try that out. अब इसको यूज़ कैसे करना है, VPN को यूज़ करने के लिए आपको सिंपली इनका एप्लीकेशन इंस्टॉल कर देना है। Once you install that application आपको इस तरह का इंटरफेस, हर VPN का अलग यहाँ पर इंटरफेस आपको मिलेगा। Surfshark फिलहाल अभी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर अब हम लोग हमारी लोकेशन सिलेक्ट करेंगे। For example let's say I will select United States, United States, ठीक है। एशबर्न का यहाँ पर मैं सर्वर ले लेता हूँ।
और ये एक बार यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। ये हो गया यहाँ पर मेरा कनेक्ट। इसके बाद जो भी मेरी ट्रैफिक है वो पूरी ट्रैफिक यूएस के सर्वर से जाएगी। यहाँ से सर्च करते हैं व्हाट्स माई आईपी, और ये जो आईपी एड्रेस है ये यूएस का रहेगा। इनफैक्ट अगर मैं नेटफ्लिक्स वगैरह जो भी यहाँ पर विजिट करूँ मुझे यूएस की लाइब्रेरी ही मिलेगी। तो it is as easy as using any other software to use a VPN। काफ़ी ईजी है इसको यूज़ करना। प्रॉक्सीज के बारे में बात करूँ तो पहले यहाँ से आपको proxy परचेज करनी पड़ेगी, जैसे कि स्मार्ट proxy है। You can go to again my link, आपको सौ एम सौ एम बी फ्री में मिल जाएगा टू ट्राई इट आउट। यहाँ पर रेसिडेंशियल proxy क्योंकि मैंने ली थी, मैं यहाँ पर रेसिडेंशियल सेलेक्ट कर लूँगा। You can select the location, आपको यहाँ पे लोकेशन का ऑप्शन मिलता है अगर आप पे टू गो वाला ऑप्शन लेते हो तो। यहाँ पर मैंने पे टू गो लिया है, उसके बाद मुझे यहाँ पे मिला है। And then here are my different proxies. Switch view, ये आपको proxy मिल जाती है H T T P SOCKS five, और उसके बाद you can just copy this proxy, जैसे ये है, I will copy this proxy. And इसके बाद you need to install an anti detect browser, जैसे कि मैंने यहाँ पे डॉल्फिन एंटी को इंस्टॉल करके रखा है। Anti detect browser क्या होता है, कौन से अच्छे, मैं इसके लिए वीडियो ले आऊँगा, नहीं पता है सब्सक्राइब कर लो। Anti detect browser, proxy सब के बारे में हम लोग बात करेंगे अच्छे से डिटेल में। तो ये रहा Anti-Detect Browser। अब यहाँ पर you will need to create a profile and here यहाँ पर आपको अपनी proxy को एंटर कर देना है। proxy, ये रही मेरी proxy, I will check connection, मेरी proxy यहाँ पे काम कर रही है कि नहीं कर रही है। ये रही मेरी proxy, ये रहा मेरा proxy का IP address. And then you can generate a new fingerprint और ये यहाँ पर आपका ब्राउज़र रेडी हो जाएगा। I click demo free, I click create, ये हो गया। अब जैसे ही मैं यहाँ पे स्टार्ट करूँगा मुझे यहाँ पे एक ब्राउज़र की विंडो मिलेगी और उसके बाद जो भी मेरी एक्टिविटीज़ रहेगी उस पर्टिकुलर ब्राउज़र से, ये रहा मेरा ब्राउज़र, जो भी अब मेरी पर्टिकुलर एक्टिविटीज़ रहेगी इस ब्राउज़र से वो जाएगी proxy के थ्रू। और अगर मैं वापस गूगल क्रोम पे चला गया, यहाँ चला गया, तो ये नॉन proxy के थ्रू अब जा रही है। अगर मुझे कुछ भी proxy के थ्रू एक्सेस करना है तो I need this browser, without this I can not access the proxy. So I hope आपको यहाँ पे बेसिक्स क्लियर हो गए होंगे दोनों VPN और proxy के बारे में। VPN के बारे में और डिटेल जाननी है, बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं मैंने पिछले तीन चार सालों में VPN के, ऑन दिस चैनल जाके देख सकते हो। VPN, Tor browser, proxy के बारे में जानना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं, कौन सी proxy अच्छी है, किसके लिए अच्छी है, कैसे यूज़ करना है, सब कुछ मैं बताऊंगा। Do make sure to subscribe to this channel and let me know in the comment section below video कैसा अच्छा लगा, कुछ समझ में आया भी कि नहीं आया। And I will see you guys in the next one. Good bye.